हर हर महादेव आगे सुनते हम स्रीकुल्दानन्द ब्रह्मचारी जी की डायरी स्कूल की पढ़ाई छोड़कर पश्चिम को जाने की आग्या ध्यान और आसन का उपदेश कुछ समय से मेरा दर्द बहुत ही बढ़ता जाता है दिन रात लगातार दुस्चह पीड़ा को मैं अब सहन नहीं कर सकता सरीर के बुरी हालत देखकर स्रीयूत रामकुमार विद्यारत्न मुझसे पढ़ना लिखना छोड़ छाड़कर पश्चिम चले जाने के लिए कह रहे है पढ़ने लिखने का अब मुझे रत्ती भर भी उत्साह नहीं है बहुत दिन तक घर बने रहने के बाद भी कुछ दिन से पढ़ाई सुरू कर दी है अब अगर पढ़ाई बंद किये देता हूँ तो बड़े भाई लोग क्या कहेंगे सदा यही याद आता है आज अकस्मात बड़े दादा का पत्र आ गया विद्यारत्म जी दादा के गुरु हैं मालूम नहीं उन्होंने दादा से मेरे सम्मंध में क्या कह दिया है विद्यारत्म जी की बात का उल्लेक करके दादा ने मुझे लिखा है कि पढ़ना लिखना छोड़ कर तुरंत पश्रिम को चले जाओ अपनी वर्तमान, दुरवस्था में, भगवान के अध्भुत, सवकरुन विवस्था देख कर मैं बहुत ही विश्मित हुआ विद्यारत्म जी से दादा के दिक्षा ले लेने की खबर पाकर मुझे मन में बड़ी चोट लगी थी गुस्वामी जी ने मुझसे तभी कहा था, इससे तुम्हें भी बहुत लाब होगा, या तुम्हें जल्दी मालूम हो जाएगा गुरुदेव की वह बात इस समय बार-बार याद आकर मेरी संसे पुन अविश्वासी चित को भी उनके सांती प्रद स्री चर्णों में सनलगन कर रही है गुरुदेव की चर्णों को बारं-बार मन ही मन प्रणाम करकी मैंने प्राथना की दयालो महराज ऐसा करना कि अब मैं हमीशा के लिए पढ़ाई के जंजाल से छुटकारा पाकर स्कूल कारागार से रिहा हो जाऊं और सदा तुम्हारी सिवा में हाजिर बना रहूं दादा का पत्र मिलने पर आदे घंटे में ही मैंने पढ़ाई के पुष्टकों को इककत्र करके कसकर बान दिया डेरे के रहने वाले सभी लोग स्कूल कॉलेज जाने के लिए तयार होने लगे और मैं पश्चिम जाने के अनुमती मांगने को गिंडारिया में स्वामी जी के पास चला गया रास्ते में मुझे देखकर स्यामाचरण पंडित जी ने कहा इस समय गुस्वामी जी के दर्शन आसानी से ना होंगे कारण पूछने पर उन्होंने कहा आजकल वे दिन रात ही आसन घर में बंद रहते हैं एक महीने तक पंच मुंडासन पर बैठ कर वे बहुत ही कठोर साधन करेंगे इस दर्मियान बाहरी लोगों को उनके दर्शन बहुत कम मिलेंगे सिस्यों को भी निर्दिष्ट समय पर ही दर्शन मिलेंगे मैंने पूछा पंच मुंडासन पर गुस्वामी जी को साधन करने की अब ऐसे क्या जरुरत हो गई स्रधेप पंडिच जी ने कहा वे परमहंस जी की आज्या बतलाते हैं अब गुस्वामी जी प्रायास सरवदा समाधी में मगन रहा करते हैं पंच मुंडासन की सिद्धी हो जाने पर पर लोक गत पांच महात्मा लोग गुस्वामी जी की देह के निग्रानी करने के लिए हर घड़ी नियुक्त रहेंगे। उक्त आत्माएं, सारी आपत्तियों, संकटों, प्राकर्तिक दुरघटनाओं तथा दुरदैव से देह को बचाए रहेगी। बक्षी दादा की बात सुनकर मैं दंग हो गया। गुस्वामी जी के या अद्भुत साधन करने की बात सभी गुरु भाई नहीं जानते। गुरु देव के जो तीन-चार घनिष्ट सिस गिंडारिया में रहते हैं उन्हीं को यह हाल मालूम है। इस सम्मंद की साफ-साफ सब बाते जानने का मुझे बड़ा कौतु हल हुआ। मैं मन ही मन गोस्वामी जी से दर्शन देने की प्राथना करके गिंडारिया आस्रब में पहुँचा। भाजन कुटी के पास पांच-साथ मिनट तक बैठते ही गोस्वामी जी भीतर से निकले। उन्होंने मुझे देखकर अपने पास बुला कर कहा। तुम्हारा सरीर तो बहुत ही सुस्त दिख पड़ता है। अब क्या करने का इरादा है। मैंने बोला, दादा ने पश्चिम में आने के लिए लिखा है, अब क्या करूं। गोस्वामी जी ने कहा, अच्छा, अभी तो तुम्हें यही करना चाहिए, अब तो परिक्षा का समय मालूम होता है, तो क्या करोगे, तंदरुस्ती खराब रहने पर पढ़ाई करना अच्छा नहीं। मैंने बोला, जो इस बार परिक्षा में ना बैठा, तो फिर कभी इस जमेले में ना पढ़ूंगा, इस समय आप जो कहें वही करूं। गुस्वामी जी ने कहा, स्कूल में पढ़कर क्या करोगे, तुम भी खूब हो, सरीर नस्ट हो जाए तो परिक्षा पास करके क्या करोगे, उद्दीश तो विद्या को प्राप्त करना है, बस वही हो जाना चाहिए, जितने बड़े बड़े आदमियों मिल प्रभिर्ती का ह सुना जाता है, उनमें से स्कूली सिक्षा तो बहुतों को नहीं मिली, स्कूल में पढ़े बिना भी विद्या प्राप्त की जा सकती है, यही करो, स्कूल की पढ़ाई तुम्हारे लिए सुभीते की नहीं है, जिनकी तंदुरुस्ती खराब है, उनका स्कूल में पढ़ना म हमारे देश में जिन लड़कों बच्चों को बीमारी देखी जाती है, उनमें से बहुतों कोव स्कूल की पढ़ाई के बदौलत ही हुई है, जल्दी जल्दी खापी कर तुरंथी स्कूल को दोड़ते हैं, दिन भर बेहत परिश्रम करते हैं, इसके उपर परीक्षा के फिक्र दिमाग को खराब कर देती है, इनी कारणों से तो इतनी बीमारियां है, समय से पहले ही बुढ़ापा धर्द बाता है, तुम अपने दादा के पास ले जाओ, वहाँ पर तुम्हारा सरीर और मन सब कुछ अच्छा रहेगा, उस समय बीच बीच में खूब अच्छे अच्छ बात ना बतलाना, वह बतलाने की मना ही है, और उन्हें हमारे साधन के भीतर लाने के कुछ चेश्टा मत करना, उनके लिए तुम तनिक भी उद्योग मत करना, जब उनका समय आएगा, तब वे आ जाएंगे, तुम्हारे कुछ करने धरने की जुरुत नहीं, हम लोगों का य गोस्वामी जी ने बहुत ही संचेप में बतलाया कि अमुक अमुक ने बड़ी विचित्र रीती से दिख्षा ली है, इच्छा है कि उन लोगों के मुह से सुनकर ठीक ठीक सब हाल समय और शुभीता पाकर विश्टरित रूप में लिखोंगा, मैंने पूछा, रामकुमार बाबू कैसे आदमी है, क्या वे ब्रह्म समाज के साधन के सिवा अने किसी प्रकार का साधन करते हैं, गोस्वामी जी ने कहा, हाँ, वे और प्रकार का साधन करते हैं, किन्तो उनको सक्ती प्राप्त नहीं हुई है, सक्ती पा जाते, तो उसे छिपा ना सकते, व लेकिन एक बात यह है कि बहुत अधिक प्रकट हो गया है साधन को गुप्त ही रखना चाहिए गुस्वामी जी ने कहा यह तो ठीक बात है किन्तु सक्ती छिपी नहीं रहती और सत्य का तो नास नहीं है सत्य वस्तु को प्रकट करने में किसका डर है जो सत्य है वह अवश्य प राप्त हो जाएगी तब देख लेना कि वह गुप्त नहीं रही। राम कुमार बाबो की खुब स्रधा भक्ति करना वे अच्छे आदमी है। हमारे इस साधन में सभी की भक्ति करने के आग्या है। रास्ते के कुली मजदूर की भी भक्ति करना। भक्ति के पात्र सभी हैं। बिना आगा पीछे किये जो व्यक्ति जितने अधिक लोगों की भक्ति करेगा उसका उतना ही अधिक लाब होगा। मैंने पूछा आपने साधन के जो नए नियम बतलाए हैं क्या मैं उनका पालन करूँगा। हाँ हाँ इस तरह आशन लगाना और यहाँ दृष्टी को जमा करके ध्यान रखना। अब गुस्वामी जी ने आशन लगा कर दिखा दिया और ध्यान का इस्थान भी बतला दिया। मैंने पूछा ध्यान क्या है ध्यान किसे कहते हैं मैं तो कुछ भी नहीं जानता कैसे ध्यान करूँगा। गुस्वामी जी ने कहा अच्छा तो आशन लगाय हुए बैठे बैठे नाम का जब करना और आखे बंद करके दृष्टी को यहाँ इस्थिर रखना। फिर अपने आप सब मालूम हो जाएगा। मैंने पूछा आखे बंद रखकर फिर वहाँ दृष्टी को किस प्रकार इस्थिर रखोंगा। गुस्वामी जी ने कहा आखे बंद रहेगी मन को उस इस्थान पर इस्थिर करना। मैंने बोला बिना कुछ पाए खाली मन एक जगा किस तरह ठहरेगा। गुस्वामी जी ने कहा अभ्यास करने से ही कुछ समय के बाद अनेक प्रकार की जोती और रूप आदी के दर्शन होने लगेंगे। अभी मन को एक इस्थान पर इस्थिर रखने की चेश्टा करो। फिर तुम्हारे लिए जो कुछ जरुत होगी वह सब मालूम कर ले सकोगे। मैंने जानना चाहा कि ऐसे आशन में बैठने का अभ्यास हो जाने से क्या लाब होगा। गुस्वामी जी ने कहा, अमल, उदरी, सुजन, वात और पैतिक आदी रोग इस आशन में बैठने से दूर होते हैं। और भी बहुत फाइदा होता है। अभ्यास करने पर धीरे धीरे मालूम हो जाएगा। इससे पहले वाला जो ओडियो था, उसमें बहुत सारे लोगों ने पूछा है कि गुस्वामी जी ने किस मुद्रा के बारे में बताया है। कुछ वो हाथ से सायद मुद्रा बताते हैं स्री कुल्दानन ब्रह्मचारी जी को। तो जैसा कि आप लोगों को पता है कि स्री कुल्दानन ब्रह्मचारी जी ने जो डाइरी लिखी है वही मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। तो इसमें किसी मुद्रा के बारे में जिक् बढ़कर यह करना थोड़ा मुश्किल है अगर आपके कोई गुरू है अगर आपने किनी से दिक्षा ली है तो आप उनसे पूछ सकते हैं वो आपको अच्छे से गाइड करेंगे और अगर आपने दिक्षा नहीं ली है कोई ऐसे गुरू नहीं है आपके पास तो simply उसमें जो आनंद रामायन पढ़ सकते हैं आनंद रामायन में भी नामजब के बारे में बहुत सारी बाती दी गई है और मैंने इससे पहले वाले जो जो अडियो बनाया है उसमें दो पुस्तकों के बारे में मैंने बताया है तो आप वो दो पुस्तक देख सकते हैं उससे आपको में व्याप्त है बड़े दादा का एक पत्र लेकर मैं आज गोस्वामी जी के पास गया आश्रम में पहुचते ही स्रीधर और लाल प्रभिर्ती सभी ने कहा गोस्वामी जी बहुत बीमार है ज्वर चढ़ा है और सिर में दर्ध है इससे प्राया बेहोस पड़े हुए है आज भेटना होगी मैं कुछ कहें सुनें बिना ही बाहर आम के पेड़ के नीचे चुपचाप जा बैठा मन हीमन गोस्वामी जी का स्मरण करके मैं उनसे दर्शन देनी के लिए प्रात्ना करने लगा गोस्वामी जी घर के भीतर वाले कमरे में थे दर्वाजा बंद था माता महाराजिन, स्री स्री युकता, योग माया देवी अकेली उनके पास बैठे थी गोस्वामी जी को किसी ने मिर्याने के सूचना नहीं दी इतने पर भी माता ने अकस्मात दर्वाजा खोल कर स्रीधर से कहा स्रीधर, गोस्वामी जी कहते है कुल्दा बाहर बैठा, बाट जोहता है, उसे बुला लो ख़वर पाते ही मैं कमरे में गया, गोस्वामी जी बिच्वाने से उठकर बैठ गय, बाएं हाथ से अपनी कनपटी दबाए रखकर उन्होंने मुझसे पुछा किस काम से आये हो, मैंने उन्हें दादा का पत्र पढ़ सुनाया, असल बात यह लिखी है, महात्मा नागा बाबा, मुझको बहुत चाहते हैं, एक दिन उन्होंने मुझे बुला भेजा मैंने दूर से ही उनको नमस्कार करके कहा, बाबा, मुझे बड़ा विश्वास रहता है, दया करके मुझे विश्वास दीजिए नागा बाबा ने अपनी जटाओं को सामनी की और माथे पर फैला दिया, और उन्ही के भीतर होकर मुझे पर बड़ी इस्नेह दृष्टी डाल कर कहा, अच्छा बच्चा, अब होगा, तुम्हारा विश्वास बन गया, चले जाओ मैं तुरंत ही उन्हें नमस्कार करके चलाया, उसी दिन से भगवान का नाम प्राप्त करने के लिए मेरे प्राण सदा विकल रहने लगी, वैसे तो मैं सैकडो नाम जबता हूँ, किन्तु सोचा कि उसे कुछ होने का नहीं, ऐसा लगने लगा कि यदि कोई आकर मुझ से पे बिना ही मेरे प्राथना की, मुझे नाम प्रदान किया, भगवान के इच्छा समझ कर मैंने उक्त नाम ले लिया, अब नाम का जब करते समय, मैं घर द्वार, इस्त्री पुत्र और अपनी देह तक को भूल जाता हूँ, यह राज छोड़कर एक भिन राज में पहुँच ज जाता हूँ, मालूम नहीं कि यह नाम का ही गुण है, अत्वा नागा बाबाजी की कृपा का फल है, पत्र को सुनकर गोस्वामी जी ने कहा, अच्छी अवस्था है, सुनकर बड़ी प्रसनता हुई, पिछली बार तुमने उनको कुछ अच्छी चिठ्थी नहीं लिखी, व अब जाकर उन्हें खूब उत्साह देते हुए पत्र लिखो, वे जिस साधन को कर रही हैं, उसी को करते जाएं, उसी से उनका भला होगा, नागा बाबा उंचे दर्जे के सिद्ध पूरुस हैं, उनकी द्रिष्टी का फल अवश्य ही मिलेगा, विस्वास की प्राप्ती हो करने पर दूसरे के पास जाना ही पड़ता है, किन्तु वह अवस्था भी तो सहज नहीं है, गोश्वामी जी के सिर का दर्द देखकर मैं उठने को तयार हुआ, मैं रोआ रोआ सा हो गया, मैंने कहा, मेरी भीतरी हालत बहुत बुरी है, अब तक आपके पास था, क्या जाने अब किस अवस्था में कहा जा गिरूँगा, कोई ठीकाना नहीं कि अब क्या करूँ, मेरी बात पूरी होनी से पहले ही को स्वामी जी कहने लगे, तुम तो अभी गर्ब की संतान हो, तुमको फिक्र करने के लिए है ही क्या, मा को जिस तरह गर्ब के बच्चे की हालत मालूम हो जाती है, संतान के हिलते डोलने से ही वे समझ जाती है, उसी तरह गुरू भी सिस्ट की सारी अवस्था, सारी चेस्टा को हर हमेशा जान लेते हैं, संतान जब तक पैदा नहीं हो जाती है, तब तक उसमें किसी प्रकार की योगिता नहीं रहती है, माता जो कुछ खाती प दस नाड़ी के भीतर होकर संतान की देह में पहुँचता है। सिर्फ उतनी से ही गर्ब के बच्ची के पुस्टी होती है। इसी प्रकार गुरू को जो कुछ प्राप्त होता है उसका अंस अवशक्ता के अनुसार सिश्य को मिलता रहता है। गुरू के उन्नती के साथ साथ ही सिश्य की भी उन्नती होती जाती है। इसके बच्चे का जन्म हो चुकने पर भी माता ही उसको भोजन देती है। सारी आवशक वस्तुएं इकत्र करके माता ही उसका लालन पालन करती है। जब तक वा चलने फिरने और खाने पीने योगे नहीं हो जाता तब तक माता उसे आ उसे छोड़ नहीं देते, वे उसे उस समय भी बच्चे के तरह गोद में लिये रहते हैं, गुरु सदैव सब बातों में सिस्जिका, सुविता देखते रहते हैं। अब तुम्हारी मा के पेट से पैदा ना हो तो कोई बच्चा ना बचेगा। उसे सुविता ना होगी, उसका अमंगल होगा, ऐसा समझो तो या ठीक ना होगा। बच्चा करने से ही तो बच्चे बढ़ते हैं। खुब भगती स्रधा करना, सामप्रदाइक संकीर्णता मत रखना। मैंने पूछा, जब तक गुरू पर दिल्ध निष्ठा न उत्पन्न हो, उससे पहले क्या अन्य साधू का सत्संग करना ठीक नहीं है। गुस्वामी जी ने कहा, अन्य क्या। अन्य समझकर उसका सत्संग ना करे। एक गुरू सकती ही सारे संसार में व्याप्त हो रही है। या समझकर सभी का सत्संग करने से लाभी होगा। रक्ताधार में रक्त रहता है। तो क्या इसी से सरीर के अन्य स्थान में रक्त नहीं है। रक्त का आधार मूल स्थान ही रक्ताधार है। वहीं से संचारित होकर रक्त सारे सरीर में व्याप्त हो रहा है। सारे सरीर में जो रक्त है वह उसी रक्ताधार का ही तो रक्त है हाँ यह ठीक है कि यदि रक्ताधार में रक्त नहों तो सरीर में कहीं रक्त नहीं रह सकता सारे विशो में एक गुरु सकती ही व्यापत है संकीर्न भाव कुछ नहीं है संकीर्न भाव से बड़ी हानी होती है गुस्वामी जी ने कहा नहीं उसे संकीर्णता नहीं कहते जो रक्ताधार को भली भाती जानता है वो यह भी जानता है कि एक रक्ताधार का ही रक्त अनेक मार्गों से होकर सारी सरीद में व्याप्त हो रहा है वो सरवत्र एक ही वस्तु को देखता है गुस्वामी जी ने तनिक ठहर कर और भी कहा वहाँ जाकर साधन को छिप कर ही करना और दादा को खूब उत्साहित करना अपने अपने साधन भजन में निरुच्साहित किसी को ना करना चाहिए निरुच्साहित करने में बड़ा दोस है कोई किसी मार्क पर क्यों ना चलता हो उसे उत्साहित ही करना चाहिए या साधन ग्रहन करने के लिए किसी से अनुरोध मत करना आवस्त्ता होने पर भगवान ही तुम्हारे दादा को भी इसके भीतर ले आएंगे मैंने बोला तो क्या कुल साधन को छिपकर किया करूंगा गुस्वामी ची ने कहा जहां तक हो सके वहां तक करना ये चीजे गुप्त रखने की ही है बड़ी साउधानी से करना गुस्वामी ची एक हाथ से सिर पकड़े रहकर आद घंटे से भी अधिक समय तक मुझसे बाचीत करते रहें जोर का बुखार चढ़ा था सिर में औसहनी दर्द था फिर भी उनमें विलक्षन इस्थिरता दिख पड़ी मैं तो दंग हो गया देरे पर आकर निश्य किया कि जल्दी ही घर जाऊंगा अगर आप ये ओडियो पहली बार सुन रहे हैं तो मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा कि स्री विजे कृष्ण को स्वामी जी के जो गुरू थे वो मान सरोवर के सिद्धे थे और मान सरोवर जिसे अभी यात्रा करने हम लोग चाते हैं वो रियल मान सरोवर नहीं है सिद्ध उसे मान तालाब कहते हैं मान सरोवर वो सिद्धो का अस्थान है और वहां तक पहुचना जैसा कि गुस्वामी जी ने कहा है कि कोई हट योगी ही वहां तक पहुच सकता है क्योंकि उसका रास्ता बहुत दुरगम है उन्होंने ये भी बताया है कि वहां जो मान सरोवर है जब हम उसकी यात्रा करते हैं उसके तरफ जाते हैं तो बीच में एक ऐसा परवत मिलता है जिस पे अगर कोई भी गलती से चड़ जाये तो वह पत्थर बन जायेगा तो ये सब बाते इससे पहले के जो ओडियो बने गया है इससे पहले जो 46 ओडियो बने है उसमें मैंने बताया है तो अगर आप लोगों ने नहीं सुना तो उसे अवश्य सुनिएगा स्री गोस्वामी जी ने वार्दी के ब्रहमचारी जी के बारे में भी बहुत सारी बाते बताई है मैं स्री वार्दी के ब्रहमचारी जी के पूरी जीवनी बना रहा हूँ तो डिस्क्रिप्शन में वाट्सप का नंबर दिया गया है हमारा अगर आप चाहें तो स्री वार्दी के ब्रह्मचारी जी की पूरी जीवनी सुन सकते हैं उसमें अभी थोड़ा समय लगेगा तो अगर आप चाहे तो एक छोटी सी पारिश्रमिक देकर अभी बूक कर सकते हैं और आपको वाटसेप पे ही अपडेट कर दिया जाएगा जब वार्दी के ब्रह्मचारी जी की जीवनी कंप्लीट हो जाएगी आपको गुरूब के माध्यम से ही ऑडियो फॉर्मिट में दिया जाएगा श्री कुल्दानंद ब्रह्मचारी जी की जीवनी पर भी मैंने पूरी वीडियो बनाई है तो उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और स्रीकुल्दानन्द जी की ढायरी जो आप अभी सुन रहे हैं अभी इसमें बहुत से इस बचा हुआ है तो अभी आगे आज़े आज़े आते रहेंगे झाल